हाँ जी गुड़ी इवनी ठीक है स्टार्ट करें लास यासा तो पिछली क्लासिस में हमने एएफे में स्टार्ट ही नहीं किया था पिछली क्लासिस में कुछ नहीं किया था पिछली क्लासिस में हमने time value of money पढ़ा था और इसके अलावा concept of compounding थोड़ा बहुत देखा था इसके अलावा standard deviation क्या होता यह सब कुछ देखा जो वो basics कोई chapter नहीं है वो आगे आने वाले chapters में काम आएगा तो आज से हम start कर रहा है और पहला chapter start कर रहा है और सर उसका नाम है उसका नाम है advanced capital budgeting advanced capital budgeting सर यह वही capital budgeting है क्या जो हमने CA Inter में पढ़ा था यस उससे थोड़ा सा ज्यादा थोड़ा सा ज्यादा ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा change है वो सब आपको आता मुझे ज्यादा मेहनत नहीं करवाने है अगर देखा जाए तो CA Inter में आपने दो टोपिक पढ़ा था capital budgeting का एक basics था और दूसरा था risk analysis यहाँ भी risk analysis ही पढ़ना है पर हमको पढ़ना advanced risk analysis सर तो इसमें क्या-क्या content रहेगा advanced कितने number का आता कितने number का आता यह तो कोई भी नहीं बता पाएगा भी क्या-क्या contents है study mat के इसाब से मैं आपको बता देता हूँ मेरे साथ सत लिखोगे इसके अंदर सबसे पहले जो हमको पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे basics बेसिक्स तो पढ़ा बिट्टे वो वाला basics time value पनी यह वाला basics capital and budgeting के अंदर क्या basics है तो यहां क्या पढ़ाऊगे यहां वो चीजे पढ़ाऊँगा जो हमारे syllabus में तो नहीं है लेकिन बीच में किनी किनी questions में पूछ लिया है मान लो क्या IRR internal rate of return payback period discounting payback period cf.at क्या होता यह सब कुछ है तो हमको करना तो बढ़ेगा अच्छे से it means यह मेरे syllabus में नहीं है तो भी मैं पढ़ाऊँगा यह मान के कि आपको c.a.inter का बहुत जादा कुछ याद नहीं थोड़ा बहुत याद है तो हम manage कर लेंगे ठीक है पढ़ाऊँगा मतलब एक ही example से मैं सब कुछ discussion कर दूँगा तूसरा जो discussion करना है वैसे तो मैं दूसरा replacement पढ़ाता हूँ लेकिन अब जो आपके study mat में है उसी sequence में मैं पढ़ाने की कोशिश करूँगा new study mat की मैं बात कर रहा हूँ AFM की उसमें क्या डला हुआ है उसमें सबसे पहले डला हुआ है inflation in capital wasting inflation in capital wasting और आप पढ़के आई गुए मुझे ज़्यादा तकलीफ नहीं होनी है सर होता क्या समझाओ ना समझाओंगा ना भई समझाओंगा खोड़ा से इंतजार करो जब ये topic समझाओंगा तो retail में समझाओंगा अभी से समझाने का कोई मतलब नहीं थर्ट रिस्क एनलिसिस इन ये भी पढ़ा हुए आपका रिस्क एनलिसिस इन इन कापितल विश्टिम ये कहां पढ़ा हुआ है पढ़ा हुआ है सर आपने पढ़ा था रिस्क एजिस्टिद डिसकाउंटिंग रेट आपने पढ़ा था शर्टिनिटी एक्विवेलेंट एप्रोच सर याद नहीं है मुझे मालूम है मैं मानके यही चल रहा हुँ कि आपको याद लिए हालक इसमें और चीजे आ रही है इसमें सिमूलेशन आएगा इसमें डिस्टिंट्री आएगा डिस्टिंट्री वहां था बच्चो टाइप का था यहाँ decision 3 थोड़ा सा advance level फूर्थ इसके बाद हम लोगों को क्या पढ़ना है इसके बाद आप लोगों को पढ़ना है आपका C.A. Enter का फैवरेट टॉपिक replacement decision और last पढ़ेंगे हम adjusted present value adjusted present value APV ठीक है सर अब सुनो मेरी बात को बस इतना ही है खताम capital विश्टिंग खताम वाव सर फिल्कुल छोटा सा चैप्टर और बहुत ज्यादा समस्या नहीं है डरने की बात नहीं है किया और कुछी special कुछ डरने की बात नहीं है नॉर्मल है नॉर्मल करो धीरे से करो मैं आपको डरा दूँ किया यह कुछ नहीं है भाई हम लोगों को स्टार्ट कहां से करना चाहिए था वैसे वैसे थो हम पहले रिप्लेस्ट्मेंट करते फिर यह सब कुछ करते पर मेरा टार्गेट क्या है मेरा टार्गेट है कि जब आप इस्टेडी मैट खोलो नया वाला एफम तो पहला टॉपिक आपको इंफ्लेशन दिखे मजा आएगा इग्जामपल्स दूसरा टॉपिक रिस्क एनलिसिस दिखे तीसरा टॉपिक रिप्लेस्मेंट दिखे चोहता टॉपिक प्रेजिश्टेट और उसके बाद चैप्टर खतम हो जाओ कितना अच्छा लगेगा कि यहर मेरी बुक में जो करवा रहा हूं आपके नोट्स आपके इस्टेडी मैट से मैच हो रहा हूं हर टॉपिक वाइस उसी सिक्वेंस में जिस सिक्वेंस में इस्टेडी मैट है तो सर मजा जाएगा फिर तो यस मैं यही चाहता हूं मजा है अच्छा सर तो यह बात है हाँ मैंने भी मैं भी आपको इसी तरीक से पढ़ाने बाला पर इन सबसे पहले क्योंकि मैं सिधा या नहीं पहुच रहा हूँ इन्फलेशन में मैं पहुच सकता हूँ कि यह मानके कि आपको कैपिटल बश्टिंग आता है पर यार देखो CA Inter निकल चुका है और CA Inter जरूरी नहीं है कि हर किसी का Financial Management अच्छा हो या हर किसी को चीजे बहुत आसानी से समझ में आ जाए कि मैं सिधा उठाकर Replacement इस्टार्ट कर दूँ या मैं सिधा उठाकर Decision Tree इस्टार्ट कर दूँ तो सर करना क्या है आज की क्लास में मैं आपको CA Inter याद दिलाऊंगा कैसी होता है और किस के थो Basics फिर से बोल रहा हूँ Basics आपके syllabus में नहीं है पर मैं आपको करवाने जा रहा हूँ ठीक मजबूरी है आज की क्लास वही चलेगी पूरा वही चलेगा तो लिखोगे First Basics क्या होता था Capital Budgeting Sir Capital Budgeting में हम Evaluation करते थे हमें Long Term के लिए पैसा Invest करना होता था Long Term के लिए Long Term के लिए पैसा Invest करना है तो हमें उन Projects में पैसा लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए ये Evaluation करते थे और इस Evaluation करने की बहुत सारी Technics थी बस वोई लिखवा रहा हूं एक बार, it means मैं क्या लिखवाने जा रहा हूं मैं आप से बोल रहा हूं कि हम कर क्या रहे हैं, और हम कर रहे हैं मेरे साथ सत लिखना है हलके में मतले लेना long term investment proposal कोई long term investment proposal है, उसका हमको क्या करना है उसका करना हमको evaluation decision लेना है और evaluation करने के लिए जो techniques यूज की जा रही है उसका नाम क्या है capital budgeting और capital budgeting को अगर देखा जाए, capital budgeting की बहुत सारी methods है उसको मैंने दो भागों में बाटा है, एक पार्ट जिसमें हम cash flow को discounting नहीं करते हैं हम present value of money को ignore करते हैं और दूसरा पार्ट जिसमें हम cash flow को discounting करते हैं it means अगर मैं कहूं इसको दो पार्ट में बाट दिया, एक कैसा, कौन कौन सा, first, second, पहला क्या है पहला हम जिसमें, इसको बोल रहो है, non, PCF techniques, जिसमें हम cash flow को discounting नहीं करते हैं और एक क्या गया है DCF techniques, जिसमें cash flow को discounting करते हैं ठीक है, non-DCF techniques और DCF techniques और non-DCF techniques में हमने पढ़ा है हम पढ़ेंगे, मैं यह नहीं बूल सकता क्योंकि हम नहीं पढ़ेंगे और क्या-क्या था, एक था Payback period, और दूसरा था, average rate of return भी बोलते हैं और इसको accounting rate of return, average rate of return या फिर accounting rate of return ठीक है, कोई फरक नहीं पढ़ता, क्योंकि यह वैसे भी नहीं आने वाला है पर कभी आ गया तो, इसलिए मैं करवा हूँ एक class जाए तो जाए, पर सारी चीज़े revise तो हो जाए और DCF टेकनिक में हमको करना है discounting, PVP, PVP का मतलब क्या होगा? Payback period discounting Payback period तर दूसरा क्या करना है? Net present value तीसरे नमबर पर हमें क्या करना? Profitability Index इसको P.I.E. बोलते थे और फूर्थ नमबर पर क्या करना है हमको? Internal rate of return ठीक है? पता होना जरूरी है तो उसके बिना काम नहीं होगा That's it तो ये सारी चीज़े वो है जो हम पढ़ चुके है और इसको हमें याद करना है ठीक है? आपको याद करना पड़ेगा और वो मैं याद दिलाऊंगा एक example के थूरू मेरी कोशिस रहेगी कि ये मैं सब कुछ याद दिला दू ठीक है? पर ultimate जो important है आपके लिए ultimate important है वो NPV और है IRS ultimately हमको NPV वाला ही काम करना है NPV ये आपके लिए सबसे ज़्यादे important है इसलिए इसको समझने के लिए time लग जाए तो लग जाए पर ये दो चीज़े अच्छे से समझेंगे पहले start कैसे करें? पहले मैं एक example लेता हूँ और इस example से समझाने की कोशिश करूँगा हर चीज एक ही example से मैं ज़्यादा time खराब नहीं करूँगा एक ही example से ये भी समझाँगा, ये भी समझाँगा ये सारी के सारी चीज़े एक example से समझाँगा आई एरर को छोड़कर नोट कर लिजी लिख लिया है? येस लिखोगे मेरे साथ साथ मैंने कहा एक ही example से करवाने है example number 1 लिखोगे cost of project 1,25,000 cost of project rupees 1,25,000 हम किसी project में पैसा लगाने का सोच रहा है और हमको मालूम है कि उसमें पैसा लगाएंगे तो कितना पैसा आज लगाना पड़ेगा? 1,25,000 life of project पैसाल वो project पैसाल चलेगा और पैसाल बाद उस project को खतम कर देंगे, terminate कर देंगे बंद कर देंगे और बंद करेंगे तो हमारा अनुमान है कि हमको मिलेगा 35,000 सर उससे कुछ आएगा की नहीं आएगा अब प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहा है तो क्यों लगा रहा है बिजनेस में पैसा लगा रहा है तो पैसा आएगा डेप्रिशिशन भी लगीगा सर डेप्रिशिशन का रेट 25% पर रहे न WDV मेथड WDV मेथड आता है न हर साल दीरे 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 कम होता है अब जब हमने प्रोजेक्ट में पैसा लगा दिया तो करोगे क्या सर प्रोजेक्ट में पैसा लगा जो भी प्रोड़क्ट बनाएंगे उसका बेचेंगे तो हर साल का सेल्स कितना सर ये बताईए तो हमारा अनुमान है एक्सपेक्टेड सेल्स होगा फर्स्ट इयर, सेकेंड इयर, थर्ड इयर, फूर्थ इयर कितना कितना एक्सपेक्टेड सेल्स होगा 90,000 80,000 1,000 कमड़े 5,000 and 50,000 इस एक्सपेक्टेड सेल्स कि प्रोड़क्ट बनाकर बेचो के तो हर साल मिलेगा 90,000, 80,000 किसी साल, 1,10,000, 75,000 और 50,000 तो सार, खर्च भी तो आएगे यस और खर्च आएगे, यहां लिख रहा हूँ साइट में तो मैं आप से बोल रहा हूँ variable cost है at the rate यह फिर variable cost equal to variable cost equal to 35% इसके अलावा fixed cost भी है, excluding depreciation depreciation के अलावा, depreciation को छोड़कर fixed cost कितना है तो यह ऐसा रूपीज 10,000 पर है और tax का rate कितना है tax, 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 tax का rate है 30% और cost of capital और cost of capital है जिस्से डिस्काउंटिंग करते है और कसर निकालना क्या है calculate payback period payback period के अलावा accounting rate of return इसके अलावा और इसके अलावा और इसके अलावा ठीक है सार अब हम लोग तैयार है बहुत बारीक्यों से एक एक चीज समझने की कोशिश करेंगे सबसे पहले हम किसी project में पैसा लगा है हाँ sir project में पैसा लगा रहा है कितना पैसा लगा है एक लाग पच्चिस जार पैसा गया cash out और हम देखेंगे कि जितना लगा रहा है उससे जखादा आना चाहिए और जो आता है उसको हम discounting करते हैं बोलो जो discounting करेंगे जो पैसा आएगा तो सहलस को किसको करना cashflow का मतलब क्या है यह समझने के कोश करेंगे किंगे केले मतलब क्ष्वद्व वॉ क्ति हम औक पर जो cash inflow है वो क्या ले sales ले ले या फिर खर्च काटने के बाद ले sales नहीं लेना है sales में से सारे cash expenses minus करने है sales में से सारे ऐसे खर्चे minus करना जो cash में है और वो minus करने के बाद जो cash flow आएगा उसको discounting किया जाता है exactly क्या यहाँ cash flow दिखाया गया है नहीं सर यहाँ sales दिया है तो sales में से एक काम करते सारे expenses minus कर लेते और जो आएगा उसका नाम रहेगा cash flow हला कि उसका नाम रहेगा cash flow after tax करिश्टाट यस चलो काम करें तो अब भी हम यह सब कुछ नहीं निकाल सकते हम लोगों को सबसे पहले काम क्या करना पड़ेगा हम लोगों को सबसे पहला काम यह करना पड़ेगा कि हमें cash flow निकालना पड़ेगा तो working note number one presentation important है मेरे सास्थ काम करना calculation of cash flows हला कि आगे से हम इसको cash flow after tax बनेंगे कितने साल गाम करना हमको सर हम लोगों को total मिलाकर pass आना एक तो ती चार और पाच एक तो ती चार और पाच ठीक है सबसे पहले क्या लिखेंगे सरसेल्स सेल्स कितना कितना है नबे अजर असी अजर एक दस पचितर और पचासी यह वाला सेल्स लिखेंगे 90,000 80,000 1,10,000 75,000 और 50 था होज़ें इसमें से माइनस क्या करोगे वेरिवल कोश्ट और वेरिवल कोश्ट कितना पर्सेंटेस है चेक करो वेरिवल कोश्ट वेरिवल कोश्ट अब यार एक यह तरीका था कि 90,000 इन्टू 35 पर्सेंट ऐसे न करके आप भी जानते हो अला कि पहले कैलकुलेटर में लिख लेना 0.35 इन्टू 90,000 31,500 80,000 एक वेल टू 28,000 एक लाग दस जार एक वेल टू 38,500 75,000 एक वेल टू 26 250 और 50,000 इस इक वेल 17,500 समझ मैं आए ना कैसे किया मैंने पहले लिखा मैंने 0.35 फिर इन्टू 90,000 एक वच्वल टू 80,000 एक लाग 10,000 इस तरह से काम किया इसके बाद क्या माइनस करना इसके बाद माइनस करना fixed cost और fixed cost हर साल गा कितना है 10,000 10,000 दास जार, दास जार, दास जार, और दास जार, अब जो आएगा, उसका नाम क्या है, जल्दी से बोल, तर सेल्स में से वेरिबल कॉश्ट और फिक्स कॉश्ट माइनस कर दिया है, येस, depreciation minus नहीं कि और interest भी minus नहीं कि और interest minus होता भी नहीं है वो मैं आपको समझाऊंगा अगली class में कि क्यों नहीं होता तर इसका मतलब है इसको वैसे बोला क्या जाता है earning earning before interest and tax और क्या minus नहीं किया depreciation and amortization ibda बोला जाता है earning before interest tax, depreciation and amortization depreciation और amortization यह minus depreciation minus नहीं कि वैसे इसको हम यह भी बोल सकते थे cash flow before tax cash flow before tax यह भी बोला जा सकता है ऐसा cash flow जिसमें से depreciation minus नहीं हुआ इसलिए तो cash flow नाम है और tax भी minus नहीं हुआ एक बार निकाल ले क्या 90,000 minus 31,500 minus 10,000 48,500 42,000 1,10,000 minus 38,500 minus 10,000 61,500 75,000 minus 26,250 minus 10,000 58,750 50,000 minus 17,500 minus 10,000 22,500 200,000 अब यादि रखना याद रखना इाद रखना याद रखना, याद रखना, याद रखना याद रखना, इसमें से वही कर्चे minus 09, जो cash में जा रहे हैं तो problem क्या है सुनो, problem क्या है, पहले सुन दे ना, उसके बाद लिखना, problem क्या है, जैसे ही मैं tax निकालने की कोशिश करूँगा, और tax का rate कितना है, sir, tax का rate है 30%, जैसे ही मैं tax निकालने की कोशिश करूँगा, तो problem क्या आएगी सुनना, problem income tax वाला कहेगा, 30% किसका निकालोगे, 30% 48,500 का नहीं, income tax के इसाब से आप इसमें से depreciation minus कीजिए त्योंकि आपको tax का amount पता करना है आपको tax का amount चाहिए इसलिए tax का amount चाहिए इसलिए मुझे मजबूरी में depreciation minus करना है बात समझे में आती है, yes इट मेंस हाँ तो सर फिर बाद में उसको एड़ बैक कर लेंगे हाँ बाद में उसको हम प्लस कर लेंगे हम क्यों माइनस कर रहा है क्योंकि टेक्स निकाला इस पे नहीं जाता टेक्स निकाला जाता प्रोफिट भीफोर टेक्स पे अच्छा सर इसलिए इसमें से क्या माइनस किया जाएगा इसलिए इसमें से माइनस किया जाएगा डेप्रिशिशन अब डेप्रिशिशन किस पर निकाला जाए हाँ जी डेप्रिशिशन का क्या चक्कर 25 परशन लगाना है बिल्कुल 25 परशन किस पर लगेगा सोच समझ के जवाब दीजिएगा 1,25,000 माइनस 25,000 1,25,000 माइनस 35,000 इसका 25 परशन या फिर सीधा 1,25,000 का 25 परशन कहा निकाला जाएगा अधिकतर बच्चे ने क्या गलतिया किया था अधिकतर बच्चे क्या गलती करते अधिकतर बच्चे ये गलती करते हैं कि वो सेल्वेज वेल्यू माइनस कर देते सेल्वेज वेल्यू माइनस नहीं होगा अगर रेट ऑब डेप्रिशिशन दिया rate दिया है तो depreciation calculate करते समय कभी भी service value minus नहीं important है चाहो तो लिख लेना अपनी copy में अगर rate दिया है तो कभी भी service value minus नहीं होगा ये बात आपको याद रखने है ठीक है मतलब किस पर निकलेगा 1,25,000 तो चले 1,25,000 into 25 पर्शन तो सर ये आगए 3,1 25,0 23,4,3,7 1,7 5,7,8 1,3 1,8,3 1,8,4 ले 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 9,8,8 8 ले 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 दीक है क्या कोई ऐसे बच्चे है जिनको WDV method से depreciation निकालना नहीं आता है shortcut से हाँ sir है तो बताइए shortcut कैसे लगाया दो तरीके है दो तरीके पहला तरीका क्या है पहला तरीकह यह है कि कॉश्ट आप मशिन कितना है तर एक लाख़ेश इन्टू 25 परशन माइनस 25 परशन माइनस 25 परशन माइनस 25 परशन एक दो तीन एक दो तीन चार माइनस इस तरह से निकाला एक लाग 25 जार इंटू 25 परशन माइनस 25 परशन माइनस निकालोगे तो यह आती जाएगा ठीक है और दूसरा तरीका यह है कि पहले साल का डेप्रेशिशन निकाल लिया आपने यस तो सब दूसरा तरीका क्या है यह भी बता दो दूसरा तरीका है कि लिखोगे 0.75 0.75 क्यों क्यों यह 25 परशन काटा न अगर 25 परशन कटा तो अगले साल जो डेप्रेशिशन है वो पूरा नहीं निकालेगा 75 परशन ही Tho सर पॉइंट सेवन फाइव इंटु three one two five zero equal to किया ये आ गया फिर equal to किया ये आ गया फिर equal to किया ये आ गया फिर equal to किया आपकी जैसी मर्जी आप कर सकते दिक है सरी ये तो हमको CA, enter से आता मैं जानता ह foremost फाइनल देना एक ही बार देना और निकालना है तो पूरी बारी क्यों से चीजों को समझ ले रब कर दू ना इसको खीक है सर अब क्या करना है बस बंद करते हैं इसको अब जो आएगा उसका नाम क्या रहेगा सर अब depreciation में माइनस हो चुका है तो इसको हम profit before tax बोल सकते हैं कि बोल सकते हैं profit before tax 48500-31250 17250 42000-23437 18563 61500-17578 43 922 28750-13184 225566 बावी सेजर पाश्वाश्वाश्वाश्याश्या-9888 ठीक है सर यहां तक बात हो चुकी है अब क्या करेंगे अब टेक्स अब तो टेक्स निकाल सकते हो ना यह सर टेक्स और टेक्स का रेट कितना है 30% कैसे करना 0.3 0.3 into 17250 तो सर यह आगया 5175 18563 equal to यह आगया 5569 43922 13177 225566 यह आगया 76 70 12612 तो यह आगया 3784 यह किए है, अब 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 मुझे क्या चाहिए है, अब मुझे यह चाहिए क्याश खेज फ्लो कितना, अगर मैं बोलू कैश फ्लो में सीधा भी निकाल सकता हूं, ये मुझे मालू है 48,500 और इसमें से सीधा क्या मैनस करना है टेक्स, तो मैं सीधा कैश फ्लोओ आप्टे ट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की जरूरत है इसी वजह से मैं पहले पैट निकालूँगा और फिर अप्रेशेशन को एड़ बैक कर दूँगा अब क्या निकालेंगे अब निकालेंगे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 1725.7 x 17250 तो सर यह आगा है 1207518563 12994 43922 P0 145 2556 17896 12612 888 28882 अब जो विकार में माइनस किया उसको क्या करना पड़ेगा प्लस क्या चीज़ डेप्रेशिशन 31 250 23437 17578 13184 और 9888 अब फाइनल हम निकालने जा रहा है क्या निकालने जा रहे हैं हम निकालने जा रहे हैं CFAT Cash flow after tax 12075 plus 31250 तो इसर आगे है 433325 12994 plus 2343 36 36431 30745 plus 17578 1757 48 223 17896 plus 13184 T1080828 plus 9888 18716 एक बर मिला लूँ 43325 ठीक है 364 3148 323 30808 18716 तो ये काम करना पड़ेगा सरा वाव सर मैं जा आ गया जल्दी से नोट करोगे अजी हो गया ठीक है सर अब इसके अलावा इसके अलावा मुझे और एक चीज की जब्रत पड़ेगी ये तो गया मेरा Cash flow after tax इट मिन सर ये हुआ कि किसी प्रोड़क्ट को आप बना रहे हो बिल्कुल और जिस प्रोड़क्ट को आप बना रहे हो उसको बेचने से तो पैसा आएगा बिल्कुल लेकिन सर जिस प्रोड़क्ट में आपने पैसा लगाया है जिस मसीनरी में पैसा लगाया है उस मसीनरी को क्या करोगे पास साल बाद बेज देंगे तो सर उससे भी तो पैसा आएगा यस उसको भी तो consider करना पड़ेगा कहीं ना कहीं जी हाँ उसको वोला जाता terminal value terminal value मतलब मतलब अगर project को terminate कर दिया जाए अगर project को बंद कर दिया जाए तो बंद करने पे last में कितना पैसा आएगा ये भी पैसा आएगा पर ये तो जो manufacture कर रहा है उसको बेचने से आएगा और ये जो पैसा आएगा ये project से आएगा पाच्वे साल के अन्तम है तो सर वो भी निकालना पड़ेगा यस और उसको हम क्या नाम देंगे उसको नाम देंगे टर्मिनल वेल्डियू तो वर्किंग नोट नमबर टू यही कर ले क्या ये ता लिखेंगे calculation of terminal तो लिखोगे ये वर्किंग नोट नमबर टू ये जगा चाहिए हमें क्या निकालना है टर्मिनल वेल्यू टर्मिनल वेल्यू क्या है अगर प्रोजेट को terminate कर दिया जाएगा तो कितना पैसा मिलेगा ये टर्मिनल वेल्यू त्यार हो से पहले क्या लिखा जाता है अब से पहले लिखा जाएगा sales consideration कि आज से क्या अनुमान है कि पास साल बाद मशीन कितने की बिकेगी दिसे sales consideration और सायद मैंने एक्जांपल में लिखा हुआ कितना 35,000 35,000 मसीन बेचने से हमें मिलेगा 35,000 ते sales consideration माइनस क्या करोगे मसीन बेचने से 35,000 आएगा हो गए ना काम अब क्या चाहती हो पिटे जैसे ही में मशीनरी बेचने जाओंगा तो जैसे ही बेचूंगा तो इंकम टेक्स वाला जाएगा कैगा capital gain देना पड़ेगा capital gain tax मेंने का वो 35,000 पे देना पड़ेगा मसीनरी को बेचने से जितना फाइदा होगा उस पे देना पड़ेगा capital gain capital gain कैसे निकाला जाता है सर मसीन बेचा कितने में और उसका उस समय book value क्या था उसको बोलते है WDV या book value अब book value कितना आएगा 1,25,000 की मसीन है एक, दो, तीन, चार पार सर वो आ गया 2,9 6, 6, 3 2,9, 6, 6, 3 तरी कैसे आया किसी बच्चे ने मुझे reply किया था सर 1,25,000 में से ना पूरा depreciation minus कर दो ये भी एक तरीका है या फिर एक तरीका ये भी है सुनो 75 परशंट ही तो बचा आज समझने की कोशिश करना इटमिस मैंने क्या किया मैंने एक सॉटकट लगाया मैंने का यार मैं लिख देता हूं 0.75 0.75 क्यों लिखा क्योंकि इस साल की इस साल मशीनरी की जो वैल्यू है 25 परशंट depreciation कटेगा तो 75 परशंट ही तो बचेगा यस तो 75 फिर उसके आगले साल 75 तो मैंने 0.75 इंटू एक लाख पच्चिस हजार एक दो तीन चार पाच ये आगे है 0.75 इंटू एक लाख पच्चिस हजार 0.75 इंटू एक लाख पच्चिस हजार एक दो तीन चार पाच 29663 यह या न ठीक है सर तू बताओ यहां जुआएगा उसका नाम क्या रहेगा कैपिटल गे 35,000 माइनस 29663 यह आगे सर 5, 3, 3, 7 और इस पर क्या लगे का टेक्स और टेक्स का रेट कितना है 30 पर्षन तो यह आगे 1, 6, 0 1, 6, 0 पुश्चिन बड़ा सिंपल सा है अंसर चाहिए टेक्स काटने के बाद नेट मेरे जिब में कितना है समझना ठीक से कोश्चिन सिंपल सा है टेक्स काटने के बाद मेरे जिब में कितना आए का टेक्स काटने के बाद, मसीन, कुछ बच्चे ने मालूम है क्या जवाब दिया था, 5337-1601, 5337-1601, आंसर उन्होंने बोला था, 3736, टोटली गलत है, मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं यह बोल रहा हूँ, इंकम टेक्स काटने के बाद, मेरे जेब में बेचने से, मसीनरी का बेचने से आया 35,000, और उसमें से इंकम टेक्स होआ लागे, मैं बोले टेक्स तो दो, उसमें से 35,000 मैं से मैंने 1601 दिया, 16, तो मुझे 35,000 में से माइनस करना पड़ेगा 1601, कॉंसेप्ट पता है आपको, ठीक है, तो सर इसको हम ले लेते है 1, यहां गलती हो जाती है, इसक तर्मिनल वेल्यू किता है, 1, माइनस, 2, 35,000, मैंनस 1601, तो यह आगया है, रुपीस, 3, 3, 3, 9, ठीक हैं, यह दो वर्किंग नोट मस्ट है, इन दोनों वर्किंग नोट के बिना हम से कोश्चन नहीं बना, ठीक हैं, यहां तक काम कर लिए सब बच्चों ने, यहां तक काम हो चुका है, अब इसके बात हम अपने मेन आंसर बनाना श्टार्ट कर, पहले नमबर पे क्या मांगा है, पहले नमबर पे मांगा है, पेबैक पिरियट, पेबैक पिरियट निकाल है, क्या होता है, पेबैक पिरियट का मतलब यह होता है, आज हमारे जेप से कितना गया, आज हमारे जेप से गया, 1,25,000 तो जो आज मेरे जेब से पैसा जा रहा है वो मुझे कितने साल में recover हो जाएगा पहले साल में कितना जा रहा है पैसा 1,25,000 पहले साल में आ गया है 4,3,3,2,5 ठीक है मैं 1,25,000 रुपए जमा करने की कोशिश करो दूसरे साल में 3,6,4,3,1 प्लस 4,8,3,2,3 सार 1,28,000 हो गया और मुझे चाहिए 1,25,000 इसका मतलब सार 2 साल से ज़्यादा लगेगा पर पूरा 3 साल लगे गया 3 से कम लगेगा इस स्टार्ट करते है पेबैक पिरिएट का मतलब क्या है पेबैक पिरिएट का मतलब है कि जो हम पैसे लगा रहा है वो पैसे हमें कितने दिन में वसूल हो जाए कि रिक कवर हो जाए स्टार्ट कर रहा है दिखो के फ़स्ट पहला का कैलकुलेशन और पेबैक पिरिएट प्रिजिन्टेशन कैसे सबसे पहले लिखेंगे इयर फिर लिखेंगे कैश फ्लॉस या चीएफ़ेटी लिख लेते हैं चीएफ़ेटी और फिर आजाएगा यहाँ क्यो मेलिट्यू चीएफ़ेटी का मतल़ मिला कर यह क्यों चीएफ़ेटी और क्योमेलिट्यू त्रूटल कितना पैसा चाहिए हमें कितने पैसे का आरेंजमेंट करना है और देखना चाहती कि इतना पैसा हमारा कितने साल में रेकवर हो जाएगा सर फस्ट यर में आएगा कितना आएगा सर फस्ट यर में सर फस्ट यर में आएगा 4, double 3, 25 4, double 3, 25 तो हमारे पास हो गया 4, double 3, 25 ठीक है सर, तर सेकेंड यर में कितना आएगा सेकेंड यर में आएगा हमारे पास 3, 6, 4, 3, 1 3, 6, 4, 3, 1 अब देखें टोटल कितना हो गया 4, 3, 3, 2, 5, प्लस 3, 6, 4, 3, 1 तर टोटल हो गया हमारे जेब में 7, 9 7, 5, 6 दो साल हो चुके हैं और दो साल में हमारे पास इतना पैसा आ चुका है 3rd year में कितना आएगा सर, 3rd year में आएगा हमारे पास 4, 8, 3, 2, 3 4, 8, 3 3 प्लस 4, 8, 3, 2, 3 सर, ये तो आगया 1,28, 0, 7, 9 मतलब पेबैक पिरिएट कितना आएगा सर, पेबैक पिरिएट आएगा दो साल से जादा और तीन साल से कम इयर्स में ही मुझे बताना है इट में सर, समझाने की कोशिश करोगे? येस, मैं समझा देता हूँ ये है 0, ये है 1, ये है 2, और ये है 3 टूटल दो साल निकल चुके है और दो साल में अभी तक हमारे पास आ गया 7, 9 7, 5, 6 ये ना? हाँ सर ओके सर, बस समझे है अब थर्ड येर इस साल काम करना पड़ेगा, और पैसे चाहिए और कितने पैसे चाहिए सर मुझे चाहिए 1,25,000 उसमें से आ गया 7, 9 7, 5, 6 तो मुझे और चाहिए 1,25,000 माइनस 7, 9, 7, 5, 6 तो सर मुझे चाहिए 4, 5 2, 4, 4 ये ना? येस पर मैं जब पूरा साल काम करता हूँ तो कितना आ रहा है? जब हम पूरा साल काम करने हैं तो ये दिख रहा है ये आ रहा है 4, 8 3, 2, 3 सवाल बड़ा important है सर 2 साल में इतना पैसा आ चुका है पूरा साल काम करूँगा तो मुझे 48,000 मिल रहा है मुझे 48,000 नहीं मुझे 45,000 चाहिए तो पूरा साल काम करने की ज़रूद नहीं है थोड़ा सा कम तो पेबैक प्रियर्ड इस इकुल तो कम से कम कितना साल लगेगा? सर 2 साल तो लगे गई लगेगा प्लस यूनिटरी मैथड आता है आपको पूरे एक साल में आता है 48,000 कुछ प्लस 45,000 के लिए कितना साल? एक से कम तो मैं क्या करता हूँ? यह और यहां लिखा यह साल भर में कितना आ रहा है? 4, 8 3, 2, 3 मुझे चाहिए कितना? 4, 5 2, 4 आ जाएगा? यह तो आता है आपको interpolation 1 divided by 4, 8 3, 2, 3 into 4, 5 2, 4, 4 plus 2 आंसर आगे 2. 94, yes 2.94 यह इस पेबेक पिरिएड पेबेक पिरिएड होता क्या है? पेबेक पिरिएड यह होता है कि जो पहलता आप लगा रहा है वो पैसा आपको कितने दिन में recover हो जाएगा? इसी को बोला जाता है पेबेक पिरिएड नोट कर लीजी, फिर बात कर अब बस मुझे इतना बताओ पेबेक पिरिएड के हिसाब से और कुछ बच्चों के आंसर आए थे कि यह सर कर लेना चाहिए क्योंकि प्रोजेक्ट की लाइफ है पात साल और पैसा रिकवर हो रहा है 2.94 येर्स में तो कर लेना चाहिए क्योंकि उसके बाद सर जो उसके बाद कट आफ कट आफ ब्रेक इवन यहां ब्रेक इवन हो गया इसके बाद तो हम कमाएंगे कमाएंगे यह इसके बाद जो भी पैसा हुँ हमारा प्रोफिटी प्रोफिट है पर यार डिपेंड करता कमपनी पे अगर मैं कहता हूँ कि मेरा जो डिजाइड पेबेक पिरिएड डिजाइड इस्टेंडर्ड मैं चाहता हूँ कि मुझे दो साल में ही पैसा रिकवर आ जाना चाहिए दो साल है मेरा desired payback period अगर ऐसा दिया रहेगा question में तो फिर आपके हिसाब से project नहीं करना चाहिए क्योंकि मुझे पैसे recover होना चाहिए था दो साल में पर पैसे recover हो गया 2.94 येर मतलब ज़्यादा समय लगीगा तो project को हमें reject कर लेना चाहिए it means अभी यहाँ कोई information नहीं दिया है तो ठीक है कोई दिक्कत नहीं ठीक है जी हाँ बोलो हाँ सार बात समझ में this is payback period अच्छा अभी मैं अभी और भी बात पूछ था काम की चीज़ अगर मैं कहता हूँ दो project है A और B A B payback period इसका है तीन साल और इसका है चार साल दोनों में से कौन सा project करोगे A यब B ऐसा project इसका payback period तीन साल है या ऐसा project इसका payback period चार साल है कौन सा project करो दोन सर ऐसा project करेंगे जिसमें पैसा जल्दी recover हो lower is better yes जिसमें पैसा जल्दी recover हो ओ project अच्छा है तो उस हिसाब से कौन सा project अच्छा project A है ठीक है सर यहां तक भी हमको बात समझे अब सोच समझ के जवाब देना मैं किये रहा हूँ इसमें पैसा लगा है cost इसमें लगा है 1,00,000 और इसमें भी लगाना है हमको एक लगा दोनों मैं से कोई एक project करना है आंसर देना सोच समझ करी इसमें भी एक लाग है इसमें भी एक लाग है भी आएगा 50,000, फिर आएगा 10,000, फिर आएगा 5,000, और फिर आएगा 2,000, तो इसका payback period कितना दिखा है, दो साल, दो साल में पैसा recover हो रहा है, yes, project B में पैसा लगाता हूं, तो पहले साल आएगा 40,000, फिर आएगा 40,000, फिर आएगा 20,000, फिर आएगा 70,000 रुपए, और फि कौनसा project कर लेना चाहिए, बता हूं, decision आपके हाथ में, अगर मैं payback period पर जा रहा हूं, payback period के हिसाब से, इसमें पैसा कितने साल में recover हो रहा है, दो साल, इसका payback period कितना है, दो साल, और इसका payback period कितना है, तीन साल, तो उस हिसाब से कौनसा project अच्छा है, सब project A, project A देखें समस्या सुनो, पेबैक पिरेट के साथ समस्या यह है कि एक तो टाइम विल्य उपमन इगनोर कर देता है, दूसरी समस्या है कि वो बात के कैश प्लो को सबसे बड़ी बात, बस एक बार रिकवर हो गया, उसके बात क्या होने वाला हमको उससे मतलब है, पेबैक पिरेट के साथ प्रोलम है, इसलिए पेबैक पिरेट अच्छे टेकनिक्स नहीं मानी चाते हैं, अच्छा, मतलब यार बात तो तब होगी कि जब हम पू अच्छ प्लो पर फोकस मत करो, आप फोकस कीजिए प्रोफिट अफ्टर टेक्स पे, आप इसे रिटन और इनवेश्टमेंट भी बोल सकते, कि आप पेट पे फोकस कीजिए, कि आप प्रोफिट कितना कमा रहे हैं, और एक परशंटेज निकल लो, प्रोफिट कितना कमा रहे हैं, आप पैसा कितना लगा रहे हैं, सर पैसा लगा रहे हैं, एक लाग पच्छिस जार, आप एवरेज प्रोफिट कितना कमा रहे हैं, मैं तो दूसरा point, इट मेंस पहले मुझे क्या करना था, सब पहले मुझे निकालना था payback period, अभी क्या निकालना है, अभी निकालना ARR, फिर से सिर्फ और सिर्फ एक method है accounting rate of return, जो profit पे focus करता है, इसके अलावर जितनी भी methods है, सब cash flow पे focus करती है, ठीक है sir, तो काम करें किया, yes, point number two, calculation of accounting rate of return, या इसी को क्या बोल सकते है, average rate of return, accounting rate of return बोल दो, या average rate of return बोल दो, एक ही बार, ठीक है, और formula क्या था, error is equal to, average, profit after tax, divided by, initial investment, 200, कुछ बच्चे यहां average investment भी लग सकते है, इसलिए बहुत ज्यादा डीप में नहीं पड़ना है, two, opening plus closing divided by two, मैं average by average की चक्कर में नहीं जा रहा हूँ, क्योंकि error मेरे syllabus में नहीं है, इसलिए बहुत ज्यादा डीप में नहीं पड़ना है, एक roughly idea लेते हूँ, ठीक है sir, तो accounting profit कितना है, इसका average कर लेते हैं, 12075 plus 12994 plus 30745 plus 17896 plus 8828 divided by 5, तो यह आगे है 16507, एक बर मैं चेक, 508 ले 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 थे, 1658, कितना लगा कर, sir, 125 था हुचन, मैं फिर से बोल रहा हूँ, यहाँ मैं average नहीं ले रहा हूँ, वो आपको आता है, average कैसे करना, एक लाख पच्चिस, इंटू क्या कर देंगे, 16508 divided by एक लाख पच्चिस है, इंटू, अंसर आगे 13.21 पर, बस 13.21 पर, simple है, अच्छा, अब क्या है, अब यह है कि मान लो दो प्रोजेक्ट है, ए, और बी, और इसमें है 13.21 परशन की कमाई, और इसमें 15 परशन की कमाई, और आप से पूछा जा रहा है कि प्रोजेक्ट ए करना चाहिए, कि प्रोजेक्ट बी करना चाहिए, ऐसा प्रोजेक्ट इसमें 13.21 परशन की कमाई हो, या ऐसा project जिसमें 15% की कमाई हो answer क्या आएगा सर जिसमें ज़्यादा कमाई हो रही है yes higher is better higher is better अगर ARR के basis पे मुझे decision देना होगा तो मुझे answer आएगा higher is better जिसमें ज़्यादा आएगा तो दो method पढ़ा payback period और ARR जिसमें मैंने time value of money को ignore किया अब सबसे ज़्यादा important और अब हम जो बात करेंगे जिसके लिए हम ये class कर रहा है वो है बात है NPV की discounting payback period मैं आपको homework ही दूँगा NPV की बात करेंगे और NPV बिल्कुल ध्यान से करेंगे proper format बना करेंगे presentation सबसे ज़्यादा important है आप भी जानते हो मैं एक line में कर सकता हूं presentation सबसे ज़्यादा important है कुछ technical issue है उससे देख लेते हैं कि बाद हम आगे चलते हैं आजी एक बार फिर से एक बार चेक करो फिर से जोइन कर लो एक बार चेक करके मुझे बताओ वीडियो चल रहा है या नहीं चल रहा है ठीक है ठीक है सर अब मैं आपसे यह कह रहा था हाँ जी सभी लोग ठीक है फिर से वपस आते हैं आदा घंडा है हमारे बास हम आदे घंडे में काम करेंगे पूरा तो NPV के लिए यार presentation important है क्योंकि आपको मालू है एक बात समझे लो क्योंकि आपने आगे नहीं देखा मेंने आगे देखा है तो पूरे capital बिष्टिंग में हम लोगों का NPV ही निकालना है तो NPV निकालना है तो सर NPV निकालना है अब एक बर message के बंद करोगे और मेरी बात सुनोगे सर तो NPV निकालना है तो problem क्या हो रही थी बच्चियों को कि किसी questions में NPV institute किसी और तरीके से निकालता कभी एक line में काम हो जाता कभी हर एक question में presentation अलग-अलग कास कोई ऐसा format मिल जाए question कोई भी हो बनाएंगे हम उसी format में यस में एक format बनाने जा रहा हूं और जब भी NPV का question आएगा हम उसी format में बनाएंगे कसम खाते हैं ठीक है अब मैं करना हूं calculation of NPV proper table मना के काम करना है please आप भी जानते हो कि calculator मुझे भी चलाना आता है discounting payback बेरे निकाल चुक है thank you calculator मुझे भी चलाना आता है shortcut मेरे पास भी है मैं shortcut में नहीं जा रहा हूं number नहीं मिलने वाले हाँ हम multiple choice question हम चाहो तो multiple choice question में करवाओंगा वो shortcut मेरे पास बहुत सारे तरीके है और अभी presentation proper table बना कर सजा कर करेंगे सजा के करना पड़ेगा सजा कर करना पड़ेगा ठीक है sir कसम लिख लिए हो इस तरह से मेरे साथ सथ table बनाऊ हम तो कोई और table बनाते थे आप जो table बनाते थे उससे मुझे मतलब नहीं है आपको मैं जो table बना रहा हूँ वो table मेरे साथ सथ बनाना सबसे पहले लिखा जाएगा year फिर लिखा जाएगा present value factor कितना percent है 10 percent फिर amount और फिर present value इसी टेबल में काम करेंगे जितने भी कोउश्चन से capital बस्टिंग इसी टेबल में काम होगे है सबसे पहला काम cash outflows cash outflows पहले क्यों, पहले तो cash inflow लिखना चाहिए न, बेटे क्यों लिखवा रहा हूँ, हर चीज सोच समझ के लिखवा रहा हूँ, हर चीज सोच समझ के, पहले लिखो गए cash outflow, और यहां क्या आएगा सर, यहां आएगा cost of machine, cost of machine भी लिख सकते हो, cost of project भी लगा हूँ, पहसीन आज लगा रहा हो, और हमने c-enter से पढ़ रखा, आज का मतलब 0 period, और उसका present value 1 ही होगा, कितना लगा रहा है, 1,25,000, तो यहां जाएगा 1,25,000, चिक, इसके बाद इसको हम जोड लेंगे, सर इसको क्या जोड ना होतो गया, नहीं ना भाई, यहां बहुत कुछ आएगा, आपको पता नहीं लगेगा, बहुत कुछ आने वाला, working capital वगेरा, बहुत कुछ आता है, वो मैं समझा दूँगा, क्या होता, working capital, वो मुझे पहें छोड दीजिए, ठीक है, तो अब इसको हम जोड देंगे, और इसको लिखेंगे, 1,25,000, इसको आप total of a, b, बोल सकते हूँ, या आप इसको present value of cash of a, b, बोल, अब आजाएगा, बहुत कुछ और यहां लिखोगे, cash, inflows, और cash inflow में लिखोगे, c, f, 80, जो की आपने working note number 1 से निकाला है, working note number 1, और working note number 1 में 1, 2, 3, 4, 5, factor वैसे तो दिया रहता हम तीन डिजिट में factor लिख रहा है, 9, 0, 9, 8, 2, 6, 7, 5, 1, 6, 8, 3, or 6, 2, 1, 10 परिशन का फ़्यर कितना, 4, double, 3, 2, 5, 3, 6, 4, 3, 1, 4, 8, 3, 2, 3, 3, 1, 0, 8, 0, और आकर ही कितना है, 1, 8, 7, 1, 6, 4, double, 3, 2, 5, into 0.909, 3, 9, 3, 8, 2, 3, 6, 4, 3, 1, into 0.826, 4, 8, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 2, 0.751, 4, 8, 3, 2, 3, 2, 2, 0.751, 4, 8, 3, 6, 2, 9, 1, 3, 1, 0, 8, 0, in 2.683, निशिता का कहना है, फिफ्ट एर में, हाँ, Terminal Value किदर गया है, सर, आएगा ना, मैं उसको अच्छे से लिखूँगा, मैंने कहा ना, मैं सजा कर लिखूँगा, मैं अच्छे से लिखूँगा, सजा कर लिखूँगा, और सर, हमारे पास, AFM में टाइम होगा, कि ये सब सजाने कहा, टाइम ही टाइम होगा, आप उसकी चिंता मत करो, तो यहाँ, एक और चीज लिखना होता है, जिसको बोलते हैं, आप Terminal Value, जो आपने निकाला था, Working Note No.2 से, पिफ्ट एर में ही आयेका, 0.621 रहेका, और 0.621, कितना रुपह है, 23399, तो 33399 into 0.621, तो यह आगे 20741, ठीक है, और तो कुछ बचा नहीं है, आगे बहुत कुछ आएगा, वर्किंग कैपिटल वेबिटल वो बाद में डिसकस करेंगे, और इन सब को जोड़ दोगे, और जोडने से 3, कोई बताये गया, टूटल बता दो, मैं कब तक जोडता रहूं, कोई तो जोड़ा होगा, 159, 3 थाइं क्यों वेजनती, हाँ जी, मतलब बच्ची है, मैं सुसरा निकल लिए हो गया भी तो आ गया, 159, 357, 159, 357, इसको मैं क्या नाम दे दूँगा सर, इसको नाम दोगे, अब टूटल अफ बी, यह आ गया, टूटल अफ ए, यह आ गया, टूटल अफ बी, तो एन पी भी आ गया, बी माइनस ए, और एन पी भी कितना आ रहा है, 159, 357, मिनस 1,25,000, एन पी वी कितना आ रहा है, 34, 357, एक है, 34, 357, एन पी भी के साब से प्रोजेट करना चाहिए, कि नहीं करना चाहिए, एन पी भी के साब से यस, या नो, अंसर बता हूँ, पी भी निकाल लिया, गुट, पहले मुझे एन पी, मैं पी पे पहुच रहा हूँ, एन पी भी के साब से प्रोजेट करना चाहिए, कि नहीं करना चाहिए, यस, क्यों हो यस, क्योंकि एन पी भी पॉजेटिव है, हाँ, एन पी भी इस पॉजेटिव, अब सुनोगे, मैं P.I. पे पहुंच रहा हूं, अब मैं कुछ पूछने जा रहा हूं, आओ आपकी परिच्छा की घड़ी है, और यहां मैं चेक करना चाहता हूं कि C.A. इंटर में किस लेवल तक पढ़ा हुआ है, मैं जानता हूं अच्छे बच्चे हैं और सभी का जवाब सब्सक्राइब यहां तो अच्छे से ही पढ़ा है, पर ऐसी मैं टेस्ट करना चाहता हूं, आपका जवाब चाहिए, मान लो दो प्रोजेक्ट हैं और इसका NPV आ रहा है आठ जार, और एक का NPV आ रहा है बारह जार, आठ जार और बारह जार यह तो एक ही प्रोजेक्ट है, तो NPV positive यह तो accept पाल लो दो project है इसका NPV 8000 और इसका NPV 12000 तो बताओ दोनों में से कौन सा करोगे दोनों यह कर सकते हैं पर मैं यह कह रहा हूँ कि दोनों में से कोई एक करना है तो दोनों में से कौन सा project करोगे A यब B इसका मतलब क्या है तो B का answer सही है और answer आ रहा है B यस तो finally equivalent life equivalent की तो मैं अभी पहुचा नहीं मैं equivalent तक पहुचूंगा investment की बात है अभी सुर्फ सिब इतना ही question है अगर इतना ही question है तो answer कौन सा आएगा answer आएगा B जिसका NPV positive है ठीक है चलो तो अब मैं आपसे कुछ पूचने जा रहा हूँ इसमें पैसा लग रहा है अब answer देना सोच समझ के इसमें पैसा लग रहा है एक लाख और इसमें पैसा लग रहा है दस लाख एक लाख दस लाख इसमें PVCI दो लाख और इसमें PVCI बारा लाख सर NPV नेकल सकता है यस PVCI माइनस PVCO इसका NPV कितना है एक लाख और इसका NPV कितना है दो लाख बताओ कौन सा प्रजेट करोगे आराम से सोचके बताना आराम से मैंने कहा आपकी पस्ट टाइम है सर एक लाख रुपिया लगा रहा है यस आएगा टूटल मिलाकर दो लाख तो NPV तो एक लाख हुआ यस और यहां दस लाख लगा रहा है और आएगा कितना बारा लाख तो NPV हुआ दो लाख तो दोनों में से कौन सा प्रजेट करोगे क्या मैं कहा रहा हूँ कि यार भूल जाओं अगर कॉश्चन आया कि भाई आपको NPV के हिसाब से ही बताना है तो आप उसमें अपना दिमाख मत चलाना है NPV के हिसाब से project कौन सा करोगे project B हाला कि आप भी जानते हों कि ये गलत NPV के हिसाब से project B उसको कोई रोक नहीं सकता सवाल ये है NPV कहीं न कहीं दिल NPV में भी समस्या है आपको भी दिख रहा है यह यह क्या logic है बोलो कितना पैसा लगा रहा है एक लाक आ कितना रहा है दो लाक एक लाक लगा कर दो लाक आ रहा है टाइमस में बताओ टाइमस में एक लाक रुपिया लगा कर आ रहा है दो लाक तो टाइमस कितना हो गया है डबल टू टाइमस और सर यहां दस लाक लगा कर बारा लाक आ रहा है तो times में बोलो 1.2 times ठीक है ठीक है sir 1 रुपिया लगाकर 2 रुपिया कमाएंगे sir और यहां 1 रुपिया लगाकर 1 रुपिस 20 पैसा कमाएंगे तो बोलो कौन सा अच्छा है यह वाला अच्छा है यार जितना लगारहे उसे डबल कमा रहे हो ना यस इस ratio को कुछ बोला जाता है और इस ratio को ही तो बोला जाता है P.I. बिल्कुल सहीं बोल रहा है है इसी ratio को बोला जाता है P.I. ठीक है? तो P.I. simple है और P.I. में decision कैसे लोगे? सर जिसका P.I. ज़्यादधा होगा उसको accept करेंगे तो हम अगला point कर रहा है discounting payback period मैं आपको homework दूँगा homework ही दूँगा discounting payback period point number 4 कर रहा है P.I. हाँ desirability factor बोल सकते हूँ हाँ बहुत सारे नाम है यह तो मैं दीरे दीरे आ रहा हूँ P.I. का formula P.V.C.I. divided by TVCO तो सर पी वी सी आई है 159 P.V.C.I. divided by 1,25,000 159 P.V.C.I. divided by 1,25,000 159 P.V.C.I. 1.275 P.V.C.I. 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 आखरी कोशन पर सुन होगे दिहां से आखरी कोशन मेरा यह मानना है आजी तैयार हो ना आप मैं आप से कुछ बूशे लेक लिए होगा 1.275 सबका आगया होगा P.V.C.I. और यह P.V.C.I. मानलो कोई प्रोजेक्ट A आणसर चाहिए भाई आणसर चाहिए जिसका मैंने कहा कि P.V.C.I. निकला है 1,30,000 और पैसा जो लगा रहा हो वो लगा रहा हो 1,00,000 P.I. के हिसाब से प्रोजेक्ट P.I. के हिसाब से प्रोजेक्ट एकसेट करे कि रिजेक्ट करे एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसमें P.V.C.I. आ रहा P.V.C.I. समझ रहा हो कि यह डिसकाउंटिंग रेट लेके पूरा डिसकाउंटिंग करके आया 1,30,000 और पैसा लगाया जा रहा है एक लाक तो बताइए P.I. के हिसाब से हमको प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना सभी का अंसर आ रहा है यस उसकी वज़ा क्या है कि जो P.I. है वो एक से ज़्यादा है ठीक ठीक P.I. is more than one ठीक इसका मतलब यह हुआ और NPV के सबसे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए NPV के सबसे अंसर यस या नो मैं बोलू NPV के सबसे करना चाहिए यस NPV क्या है NPV positive आ रहा है तो NPV के सबसे भी करना चाहिए तो question यह हुआ question यह हुआ NPV positive आएगा बहुत काम की चीज़े NPV positive कब आएगा जब P.I. एक से ज़्यादा होगा है ना यस सर तो अगर P.I. के हिसाब से आया accept ठीक मेरी बात ठीक है सबी कास आई है अब final conclusion पे पहुँच रहा बहुत important conclusion तो सर P.I. के हिसाब से अगर 1 से ज़्यादा आता P.I. 1 से ज़्यादा आता इसका मतलब NPV positive आएगा इसका मतलब सर सीधी से बात है कि अगर P.I. बोलता है yes तो NPV में भी yes ही आएगा अच्छा P.I. के हिसाब से अगर आया accept तो NPV के हिसाब से भी आएगा accept तो सर इसका मतलब है कि P.I. से और NPV से हमेशा decision एक जैसा ही आएगा अगर P.I. के हिसाब से yes आया तो NPV के हिसाब से भी yes क्योंकि P.I. 1 से ज़्यादा आएगा तो NPV positive है तो सर पी आई और NPV हमेशा एक जैसा decision देते हैं मैं सही हूँ या गलत P.I. और NPV हमेशा एक जैसा decision देते हैं चाहे आप P.I. से कर लो चाहे NPV से कर लो answer हमेशा एक ही आएगा या तो यास आएगा या तो नो आएगा या तो A अगर P.I. बोल रहा A तो NPV से भी A ही आएगा अगर P.I. बोल रहा भी तो NPV से भी B ही आएगा जल्द से बताओ मेरा statement अच्छा गलत सीधा insult सीधा सीधा कोई गलत कैसे बोल सकता है और कोई है अच्छा हाँ चाही मतलब समझदार बच्चे हाँ बिल्गुल सर अभी तो बोल रहा थे सर बिल्गुल सही इटमिस डिपेंड किस पे करता है सुनोगे सुनोगे अगर सिर्फ एक ही प्रोजेक्ट है सुन लो भई सुन लो अगर सिर्फ एक ही प्रोजेक्ट है अगर सिर्फ सर एक ही प्रोजेक्ट है तो फिर P.I.E. से जो आंसर आएगा वही आंसर N.P.V. से आएगा या तो या से आएगा या तो नो आएगा अगर सिब सिंगल प्रोजेक्ट है पर अगर mutually exclusive proposal है अगर दो प्रोजेक्ट है तब P.I.E. का decision अलग हो सकता है और N.P.V. का decision अलग हो सकता है या सर क्या इस बात को लिखवाओगे नहीं इसको भी मेरे लिखवाओगा ठीक है यह जरूरत नहीं है यह तो बस मैं ऐसी पूछ रहा अच्छा एक बात बताओ तो समझ के काम करना भाई तो समझ के जवाब देना प्रोजेक्ट को accept करे या reject करते चाहे पी आई चाहे एन पी भी प्रोजेक्ट करे या reject करते यास अन्यूट्रल मतलब ना तो accept ना तो reject तो फिर दिक्कत है हाँ तो मुझे आपकी क्लास लेनी पड़ेगी मैं समझ गया मुझे आपकी क्लास की जिरुप्रत है मेरा पर्शनल ओपिनियन बोलूँ पर्शनल नहीं मैं एक्चुल मैं लॉजिक के साथ बात करूँगा और लॉजिक के बात साथ बात करूँगा तो answer आएगा क्यों का जवाब नहीं दे रहा हूँ अराम जे करेंगे कोश्चन को क्यों का जवाब नहीं दे रहा हूँ आप सीधा इसको reject कर रहा हूँ मैं कह रहा हूँ कास कोई आप कास समझ पाए कि यह आता कहां से है पीवी सी आई आता कहां से है तर पीवी सी आई आता है यहां से यह आया पीज़ तो यह क्या चीज है यह 10 परशंट, 10 परशंट है क्या, क्या चीज है आकरी 10 परशंट, 10 परशंट को और एक नाम है और उसका नाम है required rate of return, बस यह चीज अगर आपको समझ में आगा, discounting, यह है कैसी discounting, discounting rate बोल दो, cutoff rate बो required rate of return, पांच मिनट है, बहुत सारी बाते करने ही सकता, तो अभी मैं आपको एक homework दे रहा हूं, और homework दे रहा हूं, discounting, payback period निकालने के लिए, ठीक है, क्योंकि जल्दबाजी मैं, पांच मिनट में यह बात यह बहुत important बात है, जो मैं बोलने जा रहा हूं, 10% तो मिलता है, 10% तो मिलेगा ही मिलेगा, अगर आप 10% से इसकाँ, जितना चाहरे है उतना मिलेगा, यह बात तो करनी है कल मैं यह वाली बात करने वाला। IRR के विसमें मैं कल बात करूँगा आपसे, IRR में तो मज़ा जाएगा, ठीक, ठीक है सब, तो सुनो, अभी बहुत सारी हम बाते नहीं करते, धीरे-धीरे काम करेंगे, अभी जो है, अभी ये सब करवा लिया, मैं आपको homework देने जा रहा हूं, discounting, payback period, homework है, और मुझे पूरी उमीद है, क्या आप कर लोगे, हम class over करेंगे, आज की class में हमने सीखा किया, तो दो-तीन चीजे, दो-तीन गलतिया मैंने आपकी तरफ से देखा, दो-तीन गलतिया देखा, हाँ सर बताओ, क्या-क्या गलती किये थे, गलती number one जब आपने depreciation calculate किया, जब depreciation calculate किया था, तो गलत लाइगिंग हो रही है, आख लास चल रहा है, class का, चौटकट भी बता दूगा, पका, पहली गलती, पहली गलती, लिख लो कहां कहां गलती है, क्या तो और ये गलती ऐसा नहीं है, ये सभी से होती है, तो पहली गलती ये हुई थी, कि आपने जब depreciation calculate किया था, तो सेलवेस minus कर दिया था, गलती नंबर 1, गलती नंबर 2, जब आपको मैंने पूछा था कि बताओ, terminal value कितना, मैंने पूछा था, terminal value कितना, तो कुछ बच्चों ने मुझे जवाब दिया था, इस में से ये minus कर दिया था, ऐसा नहीं है कि आप ही से गलती होती, सभी से होती है, ये चीज का जवाब सही है, और आपको CA enter याद है, और हमने हर method को थोड़ा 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 evaluate किया, अब discounting payback period का answer आप मुझे group में message कर देना, या फिर किसी ने बनाया होगा, तो आप उसको, उसका pick डाल देना, तो सभी का हो जाएगा, इसके आगे, कल जो करूँगा मैं बात, वो बात करूँगा मैं NPV पे, detail में discussion होगा, क्योंकि यार पूरा focus, अब हम, अब हम, सुनोगे, सुनोगे, payback period नहीं करेंगे, discounting payback period नहीं करेंगे, ARR नहीं करेंगे, idea लेना था, यह कुछ नहीं करने वाले, दो topic पर बहुत ढंग से बात करेंग ठीक है, hard drive पर मैं upload कर दूँगा, वो मेरी responsibility कल पक्का upload मिल जाएगा, आपको board notes, तो class over करना है हम लोग, आज के लिए good night, कल से आपका काम चालू हो जाएगा, जोड़दा अधंग्स, ठीक है, bye, कल मिलते हैं, और कल कोशिस यह करूँगा कि यह जो technical issue आ रहा है, यह ना हो, तक हमारी class ना एक flow में चले, ठीक है जी, thank you, thank you so much